नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं अभिषेक मिश्रा आज आप सभी लोगों का हमारे दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं आज अभिषेक मिश्रा आप सभी लोगों के लिए क्लास सेवन की NCERT Bhugol के महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर के आया हूं। इससे पहले चैप्टर वन, टू, थ्री और फोर के वीडियो आ चुके हैं। अगर आप लोगों ने इन वीडियोस को नहीं देखा है तो देखिएगा। हम चैप्टर के जितने भी चैप्टर में इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं जो हमको पढ़ने चाहिए, उन सभी टॉपिक्स पर क्वेश्चंस बना करके आप सभी लोगों के लिए पर डे लेकर के आ रहे हैं। डेली दो चैप्टर आ रहे हैं। आ, कल चैप्टर थ्री और फोर आया था, आज चैप्टर फाइव और सिक्स आएगा, ठीक है। चैप्टर सिक्स का वीडियो शाम को सात बजे आएगा, ठीक है। तो क्लास सेवन की एनसीईआरटी जो ज्योग्राफी है, इसमें हमको हमारे पर्यावरण के विषय में काफी सारे प्रश्न मिलते हैं। और क्लास सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक की जो एनसीईआरटी है जितनी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, उन सभी पर हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बना करके आपके लिए लेकर के आएंगे और आपको दिखाएंगे, ठीक है। और आज के इस चैप्टर का नाम है जल, ठीक है। और जल के विषय में जितने भी क्वेश्चन बनते हैं आज के इस चैप्टर में जो हमको पढ़ने चाहिए, उन सभी प्रश्नों को लेकर के आया हूं। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा जिससे कि हमारे द्वारा डाले गए प्रत्येक वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन दिया जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया जल चक्र में सम्मिलित है। तो इसका ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट होगा, अर्थात उपरोक्त सभी, बाष्पीकरण, इसके बाद में संघनन और वर्षण, और ये जो प्रक्रियाएं दी जा रही हैं सभी, ठीक है। अब इसको आराम से समझ लीजिए कि ये होता क्या है पूरा जल चक्र, ठीक है। इस पर अगर कोई भी प्रश्न बनेगा तो आप आसानी से इसका उत्तर दे सकते हैं। देखिएगा, मैंने तो प्रश्न ये बना लिया है, ठीक है। अब UPSC इस पर आधारित अगर प्रश्न पूछता है तो वो किस प्रकार से पूछेगा ये कुछ नहीं कहा जा सकता, ठीक है। इसीलिए अगर आपको किसी प्रश्न पर पक्की पकड़ बनानी है तो उसको संतुलित तरीके से याद करो, संतुलित तरीके से समझो। अब संतुलित तरीका किसे कहते हैं? तो संतुलित तरीका उसे कहते हैं जिसको, जिस प्रश्न पर आप चारों तरफ से बहस कर सकते हो, जिस पर आपका संपूर्ण अधिकार हो, उसे कहते हैं संतुलित उत्तर, ठीक है। तो अब इसको समझिएगा। अब देखिए, जैसे जैसे सूर्य का ताप बढ़ता है, सूर्य के ताप के कारण जो जल होता है वो बाष्पित होकर के आसमान में चला जाता है, ठीक है। अब जब ये जल बाष्प बन करके चला जाता है वायुमंडल में तो फिर ठंडा होता है, और ठंडा होने के बाद में जल बाष्प संघनित होकर के बादलों का रूप ले लेता है, ठीक है। अब जब ये बादलों का रूप ले लेता है तो यहां से बादलों से वर्षा या फिर हिम या फिर सहिम वृष्टि के रूप में पुनः धरती पर आकर के ये धरती पर आ जाता है, या धरती पर आता है, या समुद्र में आता है, या फिर नदियों में आता है, कहीं ना कहीं ये बरस जाता है, ठीक है। अब अगर हम इसको दूसरे शब्दों में कहें तो जिस प्रक्रम से जल लगातार अपने स्वरूप को बदलता रहता है और महासागरों, वायुमंडल एवं धरती के बीच में चक्कर लगातार रहता है, उसको कहते हैं जल चक्र, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सो, उम्मीद है कि आप लोगों को ये प्रश्न समझ में आया होगा। अगर हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज शेयर जरूर कर दिया करें, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है, और अगर आप किसी को ये वीडियो हमारा शेयर करेंगे, अर्थात ये ज्ञान शेयर करेंगे, तो आपकी कहीं ना कहीं से मदद होगी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर दो मिल रहा है, निम्नलिखित में से किसका सागरीय जल की लवणता में सर्वाधिक योगदान है। इसके लिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं। Option A sodium chloride, option B calcium chloride, option C magnesium chloride, option D उपरोक्त तो सभी। तो इसका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट होगा। आप लोग अगर इसको एक टेस्ट सीरीज समझ करके पूरा समझें, पूरा सॉल्व करें तो ज्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि अगर आप किसी प्रश्न का उत्तर देंगे तो आपका उस प्रश्न पर अधिकार पूरा जम जाएगा, और अगर आप उत्तर देंगे तो आप ये समझेंगे कि आप इसको जानते हैं, क्योंकि जब तक कोई भी व्यक्ति किसी प्रश्न का उत्तर नहीं जानता उस पर कुछ भी नहीं कह सकता, ठीक है। तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन ए, और इसको भी समझिएगा। जो महासागर होते हैं, महासागरों एवं जो समुद्र होते हैं, इन सभी का जल कैसा होता है? लवणीय होता है। और जो ये लवणीय जल होता है इसमें अधिकांश सोडियम क्लोराइड और खाने वाला जो नमक होता है ये पाया जाता है, ठीक है। और जो लवणता होती है, लवणता के संदर्भ में भी मैंने रख लिया थोड़ा सा, तो लवणता लगभग 1000 ग्राम में मौजूद जल की मात्रा होती है, ठीक है। लवणता 1000 ग्राम जल में मौजूद नमक की मात्रा होती है, सॉरी मैं जल कह गया था, इसमें नमक की मात्रा होती है। अब लवणता जो होती है ये ग्राम प्रति हजार ग्राम के रूप में दर्शाया जाता है, अर्थात जैसे कि उदाहरण देता हूं महासागर का, ठीक है। तो महासागर का जो औसत लवणता होती है पैंतीस ग्राम प्रति एक हजार ग्राम होती है, ठीक है। मतलब एक हजार ग्राम में पैंतीस ग्राम नमक, ठीक है, ये होती है पूरी इसकी जो तो महासागर की औसत लवणता, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन को। एक मिनट, मैं यहाँ पर नमक कहा था, नमक नहीं हो सकता या फिर कुछ और होगा, इसको कहा नहीं जा सकता कि नमक है या फिर सोडियम क्लोराइड है। सोडियम क्लोराइड और नमक इन दोनों को मिलाकर के लवणता बनती है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर तीन, और क्वेश्चन नंबर तीन में दिया जा रहा है कि महासागर में ज्वार भाटा की उत्पत्ति निम्नलिखित में से किस कारण से होती है, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं। सूर्य का गुरुत्वाकर्षण बल, ऑप्शन बी चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल, ऑप्शन सी सूर्य एवं चंद्रमा दोनों का गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट होगा, अर्थात सूर्य और चंद्रमा इन दोनों के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण। एक मिनट, अब अगर आपको ये प्रश्न अच्छे से समझना है, ये सारी चीजें अच्छे से समझनी है, तो आप इस वीडियो को पूरा पूरा देखने से पहले इसका समरी वाला वीडियो देखिएगा। समरी वाले मैंने क्लास सिक्स, सेवन और एट इन तीनों क्लास की जो हिस्ट्री, ज्योग्राफी और इसके अंदर साइंस है और पॉलिटी है, ठीक है, इन चारों सब्जेक्ट की ज्योग्राफी इसकी समरी वाले वीडियो मैंने चैनल पर अपलोड कर दिए हैं और इनकी जो तो अलग-अलग प्लेलिस्ट भी बनी हुई है, ठीक है। क्लास सिक्स की अलग है, क्लास सेवन और एट की एक में है, ठीक है। आप उनको जाकर के देखिएगा। जो ये है क्लास सेवन की जो NCERT Geography है, मैंने टोटल नोट्स के माध्यम से पढ़ाई थी और बहुत ही एकदम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ही लेकर के आया था, बिल्कुल भी बेकार की चीजों को नहीं नहीं लेकर के आया था, ठीक है। तो इसको समझते हैं, ठीक है। इसका उत्तर होगा ऑप्शन सी, अर्थात सूर्य एवं चंद्रमा दोनों के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, ठीक है। अब सूर्य और चंद्रमा जो होता है ये सूर्य एवं चंद्रमा के शक्तिशाली गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पृथ्वी की जो सतह होती है इस पर ज्वार और भाटा ये दोनों चीजें आती हैं। अब जो ज्वार भाटा होती है इसकी उत्पत्ति पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल बल व अपकेंद्र बल का प्रभाव होता है, ठीक है। अर्थात जब ये ज्वार भाटा आती है तो इसका मुख्य कारण जो होता है ये हमारी पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल और अपकेंद्र बल, इन दोनों के प्रभाव से ही होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार को। ये ज्वार भाटा दो ऐसी चीजें हैं जिनको अभी आपको पूरा कंफर्म हो जाएगा, आप ये, ये नहीं कह पाएंगे कि मुझको इसमें बिल्कुल भी पकड़ नहीं है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर चार दिया जा रहा है कि जब महासागर का जल सर्वाधिक ऊंचाई तक उठ जाता है, उठकर उठकर सर्वाधिक सर्वाधिक ऊंचाई तक उठकर तट के बड़े हिस्से को डुबा देता है, तब उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए ज्वार, ऑप्शन बी भाटा, ऑप्शन सी ज्वार भाटा दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर होगा वह ऑप्शन ए, अर्थात अब इसको समझिएगा, ज्वार भाटा में मैंने जैसा कि अभी आपसे पूरा कहा था कि आपकी पूरी पकड़ बन जाएगी, यहां पर पूरी बन जाएगी। अब ज्वार भाटा कैसे किसे हैं, ठीक है। तो जब महासागर का जल जो होता है वो अत्यधिक ऊंचाई पर उठ करके पूरे तट को डुबा देता है, ठीक है, पूरे जो तट होता है तट के एक बड़े हिस्से को डुबा देता है, अर्थात जो समुद्र से तटा लगा हुआ भाग होता है तट, उसको डुबा देता है, तब उसे कहते हैं ज्वार, ठीक है, उसे कहते हैं ज्वार है। और जब जब अपने जब जल जो होता है ये अपने निम्नतम स्तर पर आ जाता है, अर्थात तट से पूरा बहकर के जल फिर से समुद्र में आ जाता है और जो जो एवं तट जो होता है वे पीछे चला जाता है, तो उसे कहते हैं भाटा। अर्थात तट से तट पे आए वो पानी सारा जब समुद्र में फिर से चला जाता है तो उसको कहते हैं भाटा, ठीक है। और एक दिन में लगभग दो बार नियम से ये जो ज्वार भाटा ये आते ही आते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर पांच को। पांचवा प्रश्न आप सभी लोगों के सामने है और इसमें दिया जा रहा है बृहद ज्वार आने की सही स्थिति क्या है। ऑप्शन ए, जब सूर्य चंद्रमा एवं पृथ्वी तीनों एक साथ एक सीध में होते हैं। ऑप्शन बी, जब सूर्य एवं चंद्रमा पृथ्वी पर समकोण बनाते हैं। ऑप्शन सी, जब महासागरीय सतह पर आपतन उच्च जब महासागरीय सतह का तापमान उच्च होता है। ऑप्शन डी, जब बहुत तेज हवाएं चलती हैं। अब इन चारों में से कौन सा कथन सत्य है आप हमको बताइएगा इसका आंसर, ठीक है। चलिए मैं इसका आंसर बताता हूं आपको। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, अर्थात जब सूर्य एवं चंद्रमा पृथ्वी, जब सूर्य चंद्रमा पृथ्वी ये तीनों ही एक सीध में होते हैं, अर्थात सूर्य चंद्रमा और पृथ्वी जब ये तीनों एक सीध में होते हैं उस समय सबसे ऊंचा ज्वार उठता है और इस ज्वार को हम लोग कहते हैं बृहद ज्वार, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को, ठीक है। ये जो सूर्य चंद्रमा पृथ्वी वाला है इसको मैंने फुल डिटेल में समरी वाले वीडियो में बताया था, पूरा मतलब पिक्चर के साथ में, अर्थात उसमें मैंने सूर्य चंद्रमा और जो पृथ्वी इन दोनों तीनों की पिक्चर भी रख ली थी फोटो, और उसके अनुसार से बताया था, बहुत ही अच्छे समझाया। अगर आपने नहीं देखा है तो देखिएगा जाकर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स मिलता है, बृहद ज्वार किन दिनों में आते हैं, ठीक है। ऑप्शन ए पूर्णिमा, ऑप्शन बी अमावस्या, ऑप्शन सी ए व बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो है ऑप्शन सी, अर्थात पूर्णिमा एवं अमावस्या।
ठीक है, पूर्णिमा और अमावस्या, इन दोनों दिनों में सूर्य और चंद्रमा जो होती है, ये सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी, ये तीनों एक दूसरे के सीध में आ जाते हैं और तभी बृहद ज्वार आता है। देखिएगा, ये आपको जो अमावस्या है, ये जो पूर्णिमा है, ये जो हिंदू लोग हैं, ठीक है, हिंदू के पुराणों में, शास्त्रों में इनका व्याख्यान दिया गया और बहुत ही अच्छे से दिया गया है, ठीक है। तो पूर्णिमा जब होती है तब भी सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी तीनों एक सीध में आते हैं और अमावस्या जब होती है तब भी ये तीनों एक सीध में आ जाते हैं और तभी जो बृहद ज्वार है इसकी उत्पत्ति होती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर सेवन और इसमें दिया जा रहा है दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या फिर कौन से कथन सत्य हैं। पहला कथन दिया जा रहा है, जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक सीध में न होकर समकोण पर होते हैं तब चंद्रमा व सूर्य का आकर्षण बल एक दूसरे के विपरीत कार्य करता है और ऐसी स्थिति में निम्न ज्वार की उत्पत्ति होती है। इसमें ज्वार की ऊंचाई सामान्य ज्वार से कम होती है। पहला कथन था ये। और दूसरा कथन है, लघु ज्वार की उत्पत्ति कृष्ण पक्ष एवं शुक्ल पक्ष के समाप्ति या फिर अष्टमी को होती है। अब इन दोनों कथनों का जो उत्तर होगा वो ये है कि उपरोक्त दोनों कथन सत्य हैं, ठीक है। अब इनको आप लोग समझ लीजिएगा। यहीं पर क्या होता है कि जब सूर्य और चंद्रमा है और पृथ्वी, ये तीनों एक सीध में ना होकर के एक समकोण बनाते हैं, ठीक है, एक समकोण बनाते हैं, तब क्या होता है, जो चंद्रमा होता है और सूर्य होता है, ठीक है, तब चंद्रमा व सूर्य आकर्षण एक दूसरे के प्रति जो तो आकर्षण बल देते हैं एक दूसरे के विपरीत, ठीक है, आकर्षण बल का कार्य करता है इन, दो, इन दोनों के विपरीत में, और इन दोनों के बीच में आकर्षण बल का जो आकर्षण बल कार्य करता है। और ऐसी स्थिति में क्या होता है, निम्न ज्वार की उत्पत्ति होती है और इस ज्वार में जो ऊंचाई होती है वो सामान्य ज्वार से लगभग कम ही होती है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ को। आठवें प्रश्न में आपको तीन कथन दिए जा रहे हैं और आपको बताना है कि इन तीनों कथनों में से कौन सा कथन सत्य है। पहला कथन है उच्च ज्वार उच्च, एक मिनट, उच्च ज्वार यहाँ पर दो बार लिख गया, उच्च ज्वार उच्च ज्वार, ठीक है। तो एक बार ये आप पढ़िएगा, उच्च ज्वार नाव संचालन में सहायक होता है। और दूसरा कथन दिया जा रहा है उच्च ज्वार मछली पकड़ने में मदद करते हैं। और तीसरा कथन है ज्वारी तरंगों द्वारा जल विद्युत उत्पन्न की जाती है। अब इन तीनों कथनों में से कौन सा कथन सत्य है, अगर आपको पता है तो आंसर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, क्योंकि आपका आंसर हमारे लिए बहुत ही मोटिवेट होता है, हम उससे मोटिवेट होते हैं और आपके लिए और से अधिक से अधिक वीडियो, अच्छे से अच्छे वीडियो बनाने के प्रयास करते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर होगा उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं, तीनों ही कथन सत्य हैं, ठीक है। अब बात क्या है, तो बात ये असल में ये है कि जो उच्च ज्वार होता है ये नाव संचालन में सहायक होता है और ये जल जो होता है ये जल को, ये, ये जल स्तर को तट की ऊंचाई तक पहुंचाते हैं, ठीक है। और ये जो जहाज होते हैं ये जहाज को बंदरगाह तक पहुंचाने में बहुत सहायक होते हैं, क्योंकि जब ज्वार आती है ना तब पानी का जो बहाव होता है ये तेज हो जाता है और इससे नाव संचालन में भी जो तो मदद मिलती है और नाव जो होती है सारी बंदरगाह तक पहुंच जाती है एकदम जल की सहायता से, ठीक है।
और उच्च ज्वार में जो मछली होती हैं इन, इनको पकड़ने में भी बहुत मदद मिलती है। अब मदद क्यों मिलती है? तो उच्च ज्वार में के दौरान जो मछलियां होती हैं वो तट के किनारे पर आ जाती हैं, ठीक है। और जब तट तट के और जब तट के किनारे पर आ जाती हैं तो इसके फलस्वरूप जो मछुआरे होते हैं वहां से वो कठिनाई मतलब उनको कठिनाई नहीं होती है मछलियों को पकड़ने में, और वो आराम से मछलियों को पकड़ लेते हैं, ठीक है। और कुछ कुछ स्थान ऐसे होते हैं जहां पर ज्वार भाटा से होने वाले जो जल का उतार चढ़ाव है वो विद्युत उत्पन्न करने के लिए उपयोग किया जाता है, ठीक है। अर्थात विद्युत उत्पन्न किया जाता है ज्वार भाटा से भी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को। इसमें आपको चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं। अब पूरा प्रश्न का है तो प्रश्न दिया जा रहा है कि महासागरीय धाराओं के संदर्भ में दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है। चार कथन दिए जा रहे हैं और पूछा जा रहा है कि इन चारों कथनों में से कौन सा कथन गलत है, ठीक है। तो पहला कथन है ऑप्शन ए, गर्म महासागरीय धाराएं भूमध्य रेखा के निकट उत्पन्न होती हैं एवं ध्रुव की ओर प्रवाहित होती हैं। ऑप्शन बी, ठंडी धाराएं ध्रुवों या उच्च अक्षांशों से उष्णकटिबंधीय या निम्न अक्षांशों की ओर प्रवाहित होती हैं। ऑप्शन सी, लैब्राडोर महासागरीय धाराएं उच्च धाराएं होती हैं, ठीक है, एक मिनट, उष्ण धाराएं होती हैं, उच्च ने उष्ण धाराएं होती हैं, ठीक है। इसके बाद में ऑप्शन डी, महासागरीय धाराएं आसपास के क्षेत्र के तापमान को भी प्रभावित करती हैं। अब इन चारों में से कौन सा ऑप्शन गलत है ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो चलिए मैं इसका आंसर बताता हूं। आप लोग आंसर देने के लिए वीडियो को रोक लिया करें, क्योंकि अगर मैं प्रत्येक क्वेश्चन को ऐसे ही रोकूंगा तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। चलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, अर्थात जो तीसरा कथन है ये वाला गलत है। इसमें जो ये बताया जा रहा है कि जो लैब्राडोर महासागरीय धाराएं होती हैं ये उच्च ज्वारीय धाराएं होती हैं, ठीक है, ये बात गलत है। ये शीत जल धाराएं होती हैं, ठीक है, ये उष्ण नहीं होती हैं, शीत जल धाराएं होती हैं। जबकि जो गल्फ स्ट्रीम धाराएं होती हैं, ठीक है, ये गल्फ स्ट्रीम जो होती हैं ये गर्म जल धाराएं होती हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन को। आज इस चैप्टर में हमको काफी सारे प्रश्न मिल गए हैं। बाकी अगर पिछले वीडियोस में देखेंगे तो जो क्लास सेवन की NCERT Geography इसमें हमको बहुत ही कम प्रश्न मिलते हैं, लेकिन जो क्लास सिक्स की NCERT Geography है इसमें हमको बहुत सारे प्रश्न मिले थे और मैंने आपको बताए भी थे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टेन में दिया जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा महासागरीय क्षेत्र विश्व भर में सर्वा-, सर्वोत्तम मत्स्य क्षेत्र माना जाता है। ऑप्शन ए वह क्षेत्र जहां शीत जलधाराएं बहती हैं, ऑप्शन बी वह क्षेत्र जहां गर्म एवं शीत जलधाराएं बहती हैं अर्थात दोनों, या फिर ऑप्शन सी वह क्षेत्र जहां पर गर्म जलधाराएं बहती हैं, या फिर ऑप्शन डी समुद्र का वह क्षेत्र जो विषुवत रेखा के आसपास हो। अब इन चारों में से जो ऑप्शन सही होगा वह ऑप्शन बी, अर्थात वह क्षेत्र जहां पर गर्म और शीत ये दोनों ही जलधाराएं मिलती हैं, ठीक है। तो इसके लिए मैंने फुल डिटेल रख रखी है। तो दिया जा रहा है कि सागर या फिर महासागर के जिस स्थान पर गर्म एवं ठंडी ये दोनों जलधाराएं मिलती हैं वह स्थान विश्व भर में सर्वोत्तम मत्स्य क्षेत्र माना जाता है। अब जापान के आसपास अगर आप देखेंगे तो वहां के जापान के आसपास है और उत्तर अमेरिका के जो पूर्वी तट है इसके कुछ उदाहरण है, ठीक है। यहाँ पर जो है तो सर्वोत्तम मत्स्य क्षेत्र है ये, ठीक है।
और जहां पर गर्म एवं ठंडी जलधाराएं मिलती हैं वहां पर कुहरे का मौसम बना रहता है, ठीक है, कोहरा बना रहता है वहां पर, और इसके फलस्वरूप वहां पर नाव संचालन में काफी बाधा उत्पन्न होती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11 को। ये प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसमें दिया जा रहा है कि सुनामी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है। ऑप्शन ए चीनी भाषा, ऑप्शन बी फ्रेंच भाषा, ऑप्शन सी संस्कृत भाषा, ऑप्शन डी जापानी भाषा। अब इन चारों में से जो ऑप्शन सही होगा वह ऑप्शन डी अर्थात जापानी भाषा से इसकी उत्पत्ति हुई है सुनामी शब्द की, ठीक है। तो इसका मैंने फुल डिटेल में रख रखी है, लिख रखा है, तो इसको भी समझिएगा। इसमें आपको तीन पॉइंट भी मिलते हैं, ठीक है। तो सुनामी जो है इसकी उत्पत्ति हुई है सुनामी जापानी भाषा से, एक शब्द है, जापानी भाषा का शब्द है, और इसका अर्थ होता है पोताश्रय तरंगे, क्योंकि जब सुनामी आती है तो पोताश्रय जो नष्ट हो जाते हैं ये, ठीक है, जो पोताश्रय होते हैं ये नष्ट हो जाते हैं। और इसके बाद में हमको इसमें तीन पॉइंट और मिलते हैं, और ये तीनों पॉइंट आपको सुनामी के विषय में भी में ही बताते हैं, ठीक है। तो पहला पॉइंट है 26 दिसंबर 2004 को हिंद महासागर में सुनामी के कारण अत्यधिक विनाश हुआ था, ठीक है। हिंद महासागर में सुनामी के कारण बहुत विनाश हुआ था और इसके फलस्वरूप हिंद महासागर के कुछ द्वीप पूर्णतः डूब गए थे, ठीक है। और दूसरा पॉइंट मिलता है भारतीय सीमा का सबसे दक्षिणी बिंदु जिसको इंदिरा पॉइंट कहते हैं, इसको इंदिरा पॉइंट है, ठीक है, जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है, ये पूरी तरह से डूब गया था। और यद्यपि पहले से भूकंप का अनुमान लगाना संभव नहीं है, लेकिन फिर भी सुनामी के कुछ तीन घंटे पहले हमको इसके संकेत मिल जाते हैं कि हाँ सुनामी आने वाली है। और आपको एक बहुत ही अच्छा उदाहरण बता दूं, जब भी कोई प्राकृतिक आपदा आने वाली होती है तो इससे पहले जो हमारे यहाँ के पेड़ पौधे होते हैं इन पर बैठे हुए पशु पक्षी, ठीक है, इन सभी में हलचल होने लगती है, ठीक है, ये सभी अपने अपने घरों में जाने लगते हैं, उड़ने लगते हैं आकाश में, और इन सभी में हलचल होने लगती है, ये सभी जान जाते हैं, ठीक है। तो इसके बाद में हमको इसमें एक और पॉइंट मिलता है कि वर्तमान में प्रशांत व हिंद महासागर इन दोनों में प्राथमिक चेतावनी है कि ऐसी प्राथमिक चेतावनी की ऐसी प्रणालियां क्रियाशील, मतलब यहाँ पर ये मतलब सुनामी आ सकती है ऐसी कि यहाँ पर चेतावनी दी जा रही है, ठीक है। इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर 12 और इसमें दिया जा रहा है दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है। पहला कथन है ताल एवं झील में जल शांत रहता है। ऑप्शन बी महासागरीय जल हमेशा गतिमान रहता है और ये कभी शांत नहीं होता। ये दोनों कॉमन क्वेश्चन है, आपको आते होंगे, लेकिन हमारी प्रत्येक क्वेश्चन पर पकड़ होनी आवश्यक है, इसलिए मैंने इसको भी रखा है, ठीक है। तो इसके उत्तर है कि उपरोक्त दोनों कथन सत्य हैं और जो ताल होता है और जो झील होती है इन दोनों का जल शांत रहता है, और इसके विपरीत अगर महासागर का जल देखेंगे तो महासागरीय जल हमेशा गतिमान रहता है और ये कभी भी शांत नहीं रहता है। महासागरों की गति को इस प्रकार वर्गीकृत किया जा सकता है, जैसे कि तरंगे हैं, ज्वार भाटा है, धाराएं हैं, ठीक है। तो इसमें हमेशा ये उत्पन्न होती रहती हैं। अब हमने ज्वार भाटा, तरंगे और इसके बाद में जो धाराएं इनके बारे में बताई दिया आपको, धारा तो आप लोग जानते ही होंगे, ठीक है।
और आज के इस पूरे चैप्टर में इतने ही क्वेश्चन थे। अगर आप लोगों को हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट कर दिया करें। और हमारे इस चैनल पर UPSC की तैयारी स्टार्टिंग से कराई जा रही है, ठीक है, जिसमें हम आपको एनसीईआरटी को पढ़ा रहे हैं। और एनसीईआरटी सीरीज में मैंने क्लास सिक्स की और सेवन की एनसीईआरटी और क्लास एट की एनसीईआरटी की समरी को कंप्लीट पढ़ा दिया है। और इसके बाद में जो क्लास सिक्स की एनसीईआरटी है इसके क्वेश्चंस को भी लेकर के आ चुका हूँ, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और साइंस के आए थे, लेकिन जो पॉलिटी है इसमें हमको बहुत ही कम महत्व मिलता है, ठीक है। क्लास सिक्स और सेवन की एनसीईआरटी की जो पॉलिटी है इसमें हमको ज़्यादा महत्वपूर्ण पॉइंट नहीं मिलते हैं, बस यही दिया गया है कि हाँ राजा कैसे बनता है, ठीक है, मतलब प्रधान कैसे चुना जाता है, विविधता किसमें किसमें है अपने भारत देश में, तो कपड़ों को लेकर के विविधता है, तो ये तो सब लोग आप सभी लोग जानते ही हैं, ठीक है। तो और जिन लोगों को एनसीईआरटी के नोट्स लेने, आप सभी लोगों की खास सूचना है कि जिन लोगों को एनसीईआरटी के नोट्स लेने हैं वो लोग हमको eight five seven seven eight eight five nine three four इस नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज करके एनसीईआरटी के नोट्स ले सकते हैं। सभी को पीडीएफ दिए जा रहे हैं, बुक नहीं है, पीडीएफ दिए जा रहे हैं। और इसके लिए आपको मिनिमम पेमेंट करना होता है और पेमेंट सिर्फ इसलिए रखा गया है जिससे कि जो लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और मतलब एनसीईआरटी उनको पढ़ना है, सिर्फ वही लोग ले यहाँ करके। बेफालतू में काफी लोग मैसेज कर देते हैं कि व्हाट्सएप पर मुझे एनसीईआरटी के नोट्स लेने हैं, मुझे लेने, तो ऐसे किस किस को दिए जाए, ठीक है। इसीलिए इसके लिए मैंने पेमेंट रखा है, बहुत ही मिनिमम पेमेंट है, ठीक है। और अगर आपने अभी तक हमको टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिएगा और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर कर जरूर कर दिया करें जिससे कि जो लोग तैयारी कर रहे हैं उन तक हमारे वीडियोस पहुंच सके, और क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।